हाँ वाई नहीं देखा न मेरे वीडियो कोई वीडियो नहीं देखता है न मेरा सिर्फ नोटिफिकिसन जाता है तुमारे पास लेकिन मेरा वीडियो नहीं देखते हो मत देखो कोई बात नहीं तुम देखो नहीं हम बनाना छोड़ेंगे नहीं मैं वीडियो बनाता जाऊंग बनाता जाओंगा, बनाता जाओंगा, भले ही कोई देखे या ना दुखे, लेकिन मेरा मकसद यह एक है, कि मैं इस दुनिया में, इस दुनिया को बदलने में, जो भी ब्यक्ति हैं, उनका साथ मैं अवश्य दूँगा, अभी कोई कामेडी बीडियो चले, कोई मूजिकल चले कोई ऐसा नाटक बाजी चले तो वो सब देखेंगे उस पे एक घंटे में 10 लाग भी हुआएगा और यह जो मेरा motivational वीडियो है, ग्यान वाली वीडियो है मेरा या किसी का भी हो, किसी भी creator का हो, किसी भी यूटूबर का हो जो motivational ग्यान, knowledge, education कुछ भी देते हैं न, उसका वीडियो कोई नहीं देखता है, कोई नहीं देखता है वो कहते हैं न, सब बखवास कर रहा है सब बखवास है, उस पे गलत-गलत comment करते हैं, क्या टाइम पास कर रहा है रे मेरे दोस्त, तुम समझोगे नहीं, और भगवान का ये प्रकृत का जो है न दिया हुआ बर्दान है कि इंसान अपने आप को ही बदल सकता है ना ही कि दूसरे को तो मैं तो तुम्हें बदलने की कोशिस कर रहा हूँ इसलिए ताकि कुछ देखके कुछ सुनके तुम भी कुछ बदल लओ इस वीडियो कि यार ये मैं वीडियो क्यों देखूं वो सोचते हैं कि मैं इस वीडियो को देखूंगा तो इसको पैसे बनेगा रहे पैसे वैसे की तेंजता छोड़ दो मैंने यूट्यूब चैनल पैसे के लिए नहीं बनाया है मैं इतना तो पैसे कमा ही लेता हूँ कि मैं अपना खर्चा रोटी के पड़ा मकान चला सकूँ मैं ये वीडियो इसलिए बनाया हूँ या फिर यूटूब चैनल मैं इसलिए बनाया हूँ ताकि मैं कुछ एक्स्ट्रा कुछ एक्स्ट्रा लोगों को help कर सकूँ मेरे भाई help कर सकूँ तुम ये सोच रहे हो न कि मैं इसकी वीडियो देखूंगा तो इसका watch time बढ़ेगा इसी ये पैसे कमाएगा ये यूटूबर बन जाएगा बड़ा आदमी बन जाएगा दोस्त मुझे बड़ा आदमी नहीं बनना है मुझे छोटा आदमी ही बनना है मैं तो सिर्फ ये बताने का प्रयास कर रहा हूँ ये दिखाने का प्रयास कर रहा हूँ कि यार तुम भी कर सकते हो जो चाहते हो मैं सिर्फ इसलिए मेहनत कर रहा हूँ मैं प्रत दिन एक एक वीडियो इसलिए डालता हूँ ताकि मैं कुछ लोगों को दे सकूँ कुछ लोग मुझसे सीख सके और मैं लोगों को कुछ सिखा सकूँ जो मेरे में knowledge है मेरा खुद का experience है मैं इसके बारे में आपको बता सकूँ मैं इसलिए वीडियो बनाता हूँ नहीं कि मैं कुछ पैसे कमाने के लिए हूँ यार चंद पैसे तो कोई भी कमा लेता है पैसे कमाने के बाद छोड़ो यार मैं तो private कमा के उतना काम कर सकता हूँ लेकिन काफी लोग मुझे comment में बोलते थे यार तु बंद कर दे वीडियो बनाना तु बंद कर दे वीडियो बनाना मैं नहीं मानूँगा यार तुम कितना भी करोगे न मैं वीडियो बनाना नहीं छोड़ूँगा क्योंकि ये मेरा सौक है और जो सौक होता है वो इंसान कभी नहीं छोड़ता है कभी नहीं चाहे तुम मेरी वीडियो देखो या नहीं देखो मैं डिमोटिवेर नहीं होता हूँ क्योंकि मेरे वीडियो पे न दस भी हुआ है, पचास भी हुआ है, एक भी हुआ है कितना भी हुआ है कोई फरक नहीं पड़ता क्योंकि अपना काम सिर्फ एक है कि वीडियो डालते जाओ, डालते जाओ, मेरे साथ जो भी experience है, जो भी knowledge है, सारा में record करके उसमें भड़ता जाओंगा, और एक दिन ऐसा होगा, एक दिन ऐसा होगा, तुम भी कहोगे और सोचोगे, जब तुम्हारी age तुम्हारी परिष्टी थी, तुम्हारी समय जब निकल जाएगा ना, तो तुम भी सोचोगे और उस दिन तुम जरूर कहोगे, यार कास मैं उस दिन उसकी वीडियो देखा होता, तो सायद मेरे मन में एक thought, एक विचार कोई, ऐसी योजना आ जाता, और मेरे जीवन में बदलावा जाता, लेकिन ये तुम्हें बात इस समय नहीं स सत्य है, ये बात तो उस दिन समझ में आईगी, जो मैं अभी पहले बताया हूँ, साथियों इस वीडियो का आप डिसलाइक कर दो, बेसक कोई फरक नहीं परता, लेकिन हाँ, एक बात जरूर कहूंगा, कि आज का जो तुम्हारा टाइम है न, वो निकल जा रहा है, इसको त एक बात मन में बठा लो यार, कि किसी भी स्पीकर का, किसी भी मूटिवेशनली स्पीकर का, या कोई भी बंदा, अगर कुछ ग्यान वाली, कुछ सीख वाली, कुछ नॉलेज वाली, कुछ एजुकेशन वाली वीडियो अगर दे रहा है न, उसको पांस मिट का हो, या दस मि अबाद, आर कि तूल